हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं NMMS का पेपर जो कि 2022 यानी कि 20 मार्च को हुआ था ये पेपर। तो अब आपका अगला पेपर कब होने वाला है? 6 नवंबर को। जो ने जिन्होंने 20 मार्च को दिया था वो क्लास नाइन्थ में पहुंच चुके हैं। अभी आपने नहीं दिया है तो आप क्लास 8 में ही हो, ठीक है ना। तो ये क्लास 8 वालों के लिए है जो कि कल यानी कि 6 नवंबर को पेपर होने वाला है। अपन ने इनने इसमें भाग 1 यानी कि मानसिक युक्ता वाला पार्ट कंप्लीट कर लिया है। अगले भाग में यानी कि इस वीडियो में अपन भाग 2 शैक्षणिक युक्ता, और सबसे पहले अपन किसके क्वेश्चन देखेंगे? साइंस के, ठीक है ना। साइंस के क्वेश्चन इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे जो टोटल 35 क्वेश्चन होते हैं और उनका आंसर देखेंगे। तो अपन चलते हैं अपने साइंस के क्वेश्चंस पर। देखिए अपने यहाँ से परीक्षा कोड जो दिया गया है एन एस चार सात दो दो भाग दो शैक्षणिक युक्ता विज्ञान के क्वेश्चन, तो अपन इसमें इसी को सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है ना। तो इसमें देखिए अपना पहला क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर, सभी जीवों के लिए ऊर्जा का परम स्रोत क्या होता है? सौर ऊर्जा। पित्त उत्पन्न कहाँ से होता है? रक्त से। अगर ये पूछता पित्त संग्रह कहाँ होता है तो वो पित्ताशय इसका आंसर हो जाता है। तो पूछ रहा उत्पन्न कहाँ होता है तो रक्त होगा इसका, ठीक है ना। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, रेशम का धागा प्राप्त किया जाता है। रेशम का धागा किससे प्राप्त किया जाता है? कोकून से। चालन ऊष्मा के अंतराल की प्रक्रिया होती है, क्या होती है? ठोस में। अग्निशामक उपयोग की जाने वाली गैस है, कौन सी गैस होती है? सी ओ टू, ठीक है। अग्निशामक यंत्रों में कौन सी उपयोग की जाती है? सी ओ टू। लोहे में जंग को रोकने के लिए एक विधि है, कौन सी विधि है? क्रिस्टलीकरण, अवसादन, एसिड लेपन, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर होगा एसिड लेपन, ठीक है ना। जैसे अपन गेटों में पेंट वगैरह कर देते हैं और ग्रीस वगैरह लगाते हैं तो उससे जंग नहीं लगता है। महासागरों से आने वाली हवाएं पानी ले जाती हैं और बारिश लाती हैं, तो इसका मतलब क्या होता है? मानसून से। इनमें से मृदा की किस समस्त स्थिति में अधिक खनिज होते हैं? किस में अधिक खनिज होंगे? बी, संस्तर स्थिति में। अगला है क्लास क्वेश्चन नंबर 9, शरीर का वह अंग जिसमें रक्त का ऑक्सीकरण होता है। इसमें पूछा रहा रक्त का ऑक्सीकरण होता है कहाँ होता है? फेफड़ों में। कोशिका जिसमें हीमोग्लोबिन होता है, हीमोग्लोबिन किस में होगा? लाल रक्त कोशिका में। कहाँ पर होगा? लाल रक्त कोशिका में। इसके बाद देखिए आलू में वनस्पति प्रकार का होता है वह है क्या हो? आलू क्या होता है? आलू एक तरह का तना होता है। क्या होता है? तना। गति की मूल इकाई क्या है? गति की मूल इकाई है किलोमीटर। किस में नापते हैं गति को? किलोमीटर में, ठीक है ना। तो 12 का आंसर हो जाएगा अपना सॉरी ट्वेल्व का आंसर होगा डी, ठीक है। इसके बाद चलिए, एक तार में उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा निर्भर करती है। ऊष्मा की मात्रा किस पर निर्भर करेगी? तो उपरोक्त सभी पर, पदार्थ पर, लंबाई पर, मोटाई पर। और वाहनों से पार्श्व दर्पण के रूप में उपयोग किए जाने वाला दर्पण कौन सा होता है? दर्पण उत्तल दर्पण। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? यहाँ पर पूछ रहा है कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 मार्च को। अगर विश्व पर्यावरण दिवस पूछता तो कब मनाया जाता है, वो भी आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह का आंसर क्या होगा? ह्यूमरस। अपघटनों के पादपों और जंतुओं के मृत शरीर को परिवर्तित कर देते हैं कौन? ह्यूमरस में। पंख को विघटित कर जो गैस बायोगैस बनाते हैं, कौन बनाते हैं? अवायवीय जीवाणु। वायुमंडल में सी ओ टू का प्रतिशत कितना है? तो वायुमंडल में सी ओ टू का प्रतिशत zero point zero three percent, कितना? Zero point zero three percent. रबी फसल की कटाई की जाती है। रबी फसल की कटाई कब की जाती है? मार्च में। सूक्ष्म जीव जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, क्लोरोफिल किसमें पाया जाता है? शैवाल में। निम्न में से कौन सा गैर जैव है? कौन सा गैर जैव है? प्लास्टिक, ठीक है। आगे चलें, किसको पीट कर पतली चादर में परिवर्तित किया जा सकता है? किसको किया जा सकता है? जिंक को। जीवाश्म ईंधन के जलने से उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न होता है? उपरोक्त सभी उत्पन्न होंगे, प्रदूषण, विश्व उष्णन, जलवायु परिवर्तन, सभी में फर्क पड़ेगा, ठीक है ना। अम्ल वर्षा के मुख्यतः शामिल है। अम्ल वर्षा में कौन शामिल होगा? नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर ऑक्साइड, ये दोनों शामिल होंगे अम्ल वर्षा में। इसके बाद ये वह पुस्तक जो सभी लुप्त प्राय जानवरों और पौधों का रिकॉर्ड रखती है, उसको अपन क्या कहते हैं? उसको अपन कहते हैं रेड डाटा बुक। जंतु कोशिका की सबसे बाहरी परत क्या होती है? क्या होती है? प्लाज्मा झिल्ली। आगे चले, हाइड्रा प्रजनन करता है। हाइड्रा प्रजनन किसके द्वारा करता है? मुकुलन द्वारा। अधिवृक्क ग्रंथियों द्वारा किस हार्मोन का स्राव होता है? किसके द्वारा होता है? एड्रिनल के द्वारा। दब, दबाव क्या है? दबाव के बारे में यहाँ पर पूछ रहा है, क्या होगा? बल। निम्न में से किसका स्नेहक के रूप में उपयोग नहीं किया जा सकता? नहीं किया जाता, किसका स्नेहक के रूप में उपयोग नहीं किया जाता? तो अपना गंधक पाउडर का उपयोग नहीं किया जाता। ध्वनि किस माध्यम से संचरण नहीं कर सकती? तो ध्वनि किस माध्यम से संचरण नहीं कर सकती? निर्वात से। लोहे की वस्तुओं के क्षरण को रोकने के लिए कौन सी प्रक्रिया की जाती है? कौन सी प्रक्रिया की जाएगी? विद्युत लेपन। निम्न उपकरण में भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। भूकंप की तीव्रता किसमें मापी जाएगी? भूकंप लेखी उपकरण से। आगे देखिए, प्रकाश का अपने घटक रंगों में विभक्त होने को कहते हैं, क्या कहते हैं? फैलाव। किस ग्रह को सुबह का तारा या शाम का तारा कहते हैं? किसको कहते हैं?
शुक्र को। तो देखिए यहाँ पर अपन ने पैंतीस क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। इसके बाद देखिए छत्तीस से अपना लग जाता है सामाजिक विज्ञान, तो इसको अपन अगली वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।